राष्ट्रपति महोदय, आपकी आज्ञा है तो रक्षा अलंकरण समारोह प्रारंभ किया जाए।
शत्रु का मुकाबला करने के सिवाय असाधारण वीरता के लिए कीर्ति चक्र मरणोपरांत। Inspector Dilip Kumar Das, head constable Rajkumar Yadav, constable Bablu Rabha एवं कांस्टेबल शंभू रॉय, दो सौ दस कोबरा बटालियन, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल मरणोपरांत। तीन अप्रैल दो हज़ार इक्कीस माओवादियों की मौजूदगी की सूचना के आधार पर छत्तीसगढ़ स्थित बीजापुर के घने जंगलों में एक संयुक्त अभियान चलाया गया। माओवादियों द्वारा बैरल ग्रेनेड लॉन्चर तथा अन्य स्वचालित हथियारों से अचानक किए गए तीव्र हमले का मुंहतोड़ जवाब देते हुए अभियान दल ने तुरंत मोर्चा संभाला। छह घंटे से अधिक चली इस भीषण मुठभेड़ में पांच सशस्त्र माओवादियों को मार गिराया गया एवं उनके पास से हथियार, मैगजीन तथा गोला बारूद बरामद किया गया। अडिग इच्छा शक्ति, अदम्य साहस एवं अनुकरणीय कर्तव्य निष्ठा का परिचय देते हुए inspector Dilip Kumar Das, head constable Rajkumar Yadav, constable Bablu Rabha एवं कांस्टेबल शंभू रॉय ने आखिरी सांस तक लड़ते हुए देश के लिए अपना सर्वोच्च बलिदान दिया। सम्मान ग्रहण करेंगे उनके परिवारजन श्रीमती प्रांजलि दास, धर्मपत्नी स्वर्गीय श्री दिलीप कुमार दास, श्रीमती ज्ञानमती यादव, धर्मपत्नी स्वर्गीय श्री राजकुमार यादव, स्वर्गीय श्री बबलू राभा की धर्मपत्नी श्रीमती लिपिका राभा तथा माता श्रीमती कल्याणी राभा, स्वर्गीय श्री शंभू रॉय की माता श्रीमती अंजलि रॉय एवं पिता श्री द्विजो राज रॉय।
सिपाही पवन कुमार, the grenadiers पचपनवीं battalion, the राष्ट्रीय राइफल्स, मरणोपरांत। सिपाही पवन कुमार सत्ताईस फरवरी दो हज़ार तेईस को कश्मीर के पुलवामा जिले में चलाए गए आतंक विरोधी अभियान में एक खोजी दस्ते का नेतृत्व संभाल रहे थे। उत्कृष्ट रणनीतिक कुशलता के साथ अभेद्य घेराबंदी सुनिश्चित करने के बाद वो ज्यों ही लक्षित मकान में घुसे, वहां छिपे आतंकियों ने ग्रेनेड फेंकते हुए अंधाधुंध गोलियां बरसानी शुरू कर दी। अपने साथियों को प्राणघातक खतरे के बीच देख वो निडरता से आगे बढ़े। एक आतंकी का हथियार छीनते हुए उसे बेहद नजदीक से मार गिराया तथा दूसरे आतंकी को घायल कर दिया। गंभीर रूप से जख्मी होने के बावजूद ये शूरवीर सैनिक आखिरी सांस तक आतंकियों का मुकाबला करते हुए अंततः वीरगति को प्राप्त हुए। सम्मान ग्रहण करेंगी स्वर्गीय सिपाही पवन कुमार की माता श्रीमती भजन दस्सी एवं पिता Shri Shishupal. Captain Anshuman Singh, the army medical corps, छब्बीसवीं battalion, the Punjab regiment, मरणोपरांत। कैप्टन अंशुमन सिंह ऑपरेशन मेघदूत के अंतर्गत सियाचिन ग्लेशियर में चिकित्सा अधिकारी के रूप में तैनात थे। आपने उन्नीस जुलाई दो हज़ार तेईस को वहां स्थित चंदन ड्रॉपिंग जोन में हुई भीषण अग्नि दुर्घटना के दौरान नजदीक की फाइबर ग्लास हट में फंसे लोगों को सुरक्षित बाहर निकालने में मदद की। इसी दौरान मेडिकल इन्वेस्टिगेशन शेल्टर को आग की चपेट में आता देख वो अपने प्राणों की परवाह न करते हुए उसमें कूद पड़े ताकि जीवन रक्षक दवाइयों और उपकरणों को बचाया जा सके।
तकरीबन सत्रह हजार फीट की ऊंचाई पर चल रही तेज हवाओं के कारण आग की निरंतर बढ़ती लपटों ने पूरे शेल्टर को अपनी गिरफ्त में ले लिया और भरसक प्रयासों के बावजूद उन्हें बचाया नहीं जा सका। कैप्टन अंशुमन सिंह ने असाधारण बहादुरी एवं त्याग का परिचय देते हुए देश हित में अपना सर्वोच्च बलिदान दिया। सम्मान ग्रहण करेंगी उनकी धर्मपत्नी श्रीमती स्मृति एवं माता श्रीमती मंजू सिंह। हवलदार अब्दुल माजिद, नौवीं battalion, the parachute regiment, special forces, मरणोपरांत। हवलदार माजिद बाईस नवंबर दो हज़ार तेईस को कश्मीर में राजौरी के घने जंगलों में चलाए गए एक खोजी अभियान में स्पेशल फोर्स के दल का हिस्सा थे। अपने प्राणों की परवाह न करते हुए आपने आतंकवादियों से हुई एक अन्य मुठभेड़ में घायल अधिकारी को सुरक्षित स्थान पर पहुंचाया। पैर में गोली लगने से बुरी तरह जख्मी होने के बावजूद निडरता से आगे बढ़ते हुए एक प्राकृतिक गुफा में छिपे आतंकियों के अत्यंत निकट पहुंच गए। अत्यधिक रक्तस्राव एवं गहन पीड़ा के बीच गुफा के अंदर एक ग्रेनेड फेंकते हुए अपने सटीक निशाने से एक कट्टर आतंकी को मार गिराया। प्राणघातक परिस्थितियों में अद्भुत संकल्प शक्ति, अदम्य साहस एवं अनुकरणीय सेवा भाव की मिसाल कायम करते हुए हवलदार माजिद ने अपने प्राण न्यौछावर कर दिए। सम्मान ग्रहण करेंगे उनकी धर्मपत्नी श्रीमती सगेरा बी। शत्रु का मुकाबला करने के सिवाय शौर्यपूर्ण कार्यों के लिए शौर्य चक्र मरणोपरांत। कांस्टेबल सैफीउल्लाह कादरी, जम्मू एवं कश्मीर पुलिस, मरणोपरांत।
दस अप्रैल दो हज़ार बाईस श्रीनगर में चलाए गए एक आतंक विरोधी तलाशी अभियान के दौरान कांस्टेबल सैफीउल्लाह ने उच्च रणनीतिक कुशलता का परिचय देते हुए आतंकियों की सटीक जानकारी हासिल की एवं आंतरिक घेराबंदी का जिम्मा संभाला। बंधक बनाए गए आम नागरिकों की सुरक्षा सुनिश्चित करते हुए जो ही आप लक्षित मकान की ओर बढ़े, आतंकियों ने ग्रेनेड फेंकते हुए ताबड़तोड़ गोलियां बरसानी शुरू कर दी। अपनी व्यक्तिगत सुरक्षा की परवाह किए बिना आपने अद्भुत बहादुरी का परिचय देते हुए दो कट्टर आतंकियों को मार गिराया। चौबीस मई दो हज़ार बाईस को एक अन्य ऑपरेशन में अपने आतंकियों का मुकाबला आपने अपना सर्वोच्च बलिदान दिया। सम्मान ग्रहण करेंगी उनकी धर्मपत्नी श्रीमती राबिया मुस्तफा।
मेजर विकास भांबू सेना medal, major Mustafa Bohra two five two army aviation squadron A L H W S I मरणोपरांत। इक्कीस अक्टूबर दो हज़ार बाईस को मेजर विकास पायलट के रूप में और मेजर मुस्तफा को पायलट के रूप में अरुणाचल प्रदेश की सीमा पर रुद्र हेलीकॉप्टर में तैनात सर्विलियंस एवं रिकॉनेसेंस मिशन पर थे। सुबह साढ़े दस बजे मिशन के दौरान हेलीकॉप्टर में भयानक आग लग गई और वह तेजी से नीचे गिरने लगा। दोनों पायलट्स ने जीवन पर आसन्न संकट की स्थिति में रहते हुए भी अनुकरणीय संयम बनाए रखा और एक घातक स्थिति का सामना किया। दोनों बहादुर अधिकारियों ने अपनी जान की परवाह न करते हुए विमान का संचालन किया और आवासीय क्षेत्र से दूर विमान को उड़ाया, परंतु इसी बीच उनका विमान दुर्घटनाग्रस्त हो गया। दोनों शूरवीर अधिकारियों ने अतः साहस, अतुलनीय शौर्य का अद्वितीय उदाहरण प्रस्तुत किया और भारतीय सेना की उच्चतम परंपराओं के अनुरूप देश के लिए सर्वोच्च बलिदान दिया। सम्मान ग्रहण करेंगी स्वर्गीय मेजर विकास भांबू सेना मेडल की धर्मपत्नी श्रीमती श्रेया चौधरी एवं माताजी श्रीमती सुखवंती।
स्वर्गीय मेजर मुस्तफा बोहरा की माताजी श्रीमती फातिमा बोहरा एवं पिताजी श्री जकीउद्दीन बोहरा। राइफलमैन कुलभूषण मंता, बावनवीं बटालियन दी राष्ट्रीय राइफल्स, मरणोपरांत। अक्टूबर दो हज़ार बाईस में उत्तरी कश्मीर के बारामूला जिले में ऑपरेशन रक्षक नामक संयुक्त ऑपरेशन में राइफलमैन कुलभूषण मंता को तैनात किया गया था। प्राप्त जानकारी के आधार पर राइफलमैन कुलभूषण के नेतृत्व में तलाशी दल दो आतंकवादियों के निकट पहुंच गया। खतरे को भांपते हुए आतंकवादियों ने भागने की कोशिश की, परंतु राइफलमैन कुलभूषण ने एक आतंकी को पकड़ा। इसी बीच उनकी आतंकवादी के साथ भारी मुठभेड़ के दौरान दूसरे आतंकवादी ने उन पर गोलीबारी शुरू की, जिसमें राइफलमैन कुलभूषण जख्मी हो गए। गंभीर चोट के बावजूद उन्होंने बड़ी बहादुरी से जवाबी कार्रवाई की एवं एक आतंकवादी को जिंदा पकड़वाया। अपने अदम्य साहस से वे अंत सांस तक आतंकवादी की गोलाबारी का जवाब देते रहे और अंततः वीर गति को प्राप्त हो गए। सम्मान ग्रहण करेंगी स्वर्गीय राइफलमैन कुलभूषण मंता की धर्मपत्नी श्रीमती नीतू कुमारी एवं माताजी श्रीमती दुर्मा देवी एवं माताजी श्रीमती दुर्मा देवी। हवलदार विवेक सिंह तोमर, पांचवी बटालियन दी राजपुताना राइफल्स, मरणोपरांत।
दस जनवरी दो हज़ार तेईस को सुबह आठ बजे ऑपरेशन मेघदूत के तहत सेंट्रल ग्लेशियर में अठारह हज़ार तीन सौ फीट की ऊंचाई पर अग्रिम चौकी पर तैनात हवलदार विवेक ने एक संतरी पोस्ट पर धुआं निकलता देखा। इस घटना के परिणाम स्वरूप अग्रिम चौकी पर बड़े पैमाने पर आग लग सकती थी, जिसमें सैनिकों को जान का खतरा और संपत्ति का भारी नुकसान हो सकता था। स्थिति को नियंत्रित करने के लिए तुरंत वे तंबू के अंदर गए। अपनी जान की परवाह न करते हुए वे घने धुएं के बीच घुसे और एक बड़ी दुर्घटना को काबू में किया। परंतु इसी बीच धुएं के कारण उनकी श्वास नली में क्षति होने के कारण स्वास्थ्य बिगड़ा और खराब मौसम के कारण उन्हें वहां से नहीं निकाला जा सका। उन्होंने बड़ी निर्भीकता पूर्वक छत्तीस घंटे तक इस कठिनाई का सामना करते हुए देश के लिए अपना सर्वोच्च समर्पण कर दिया। सम्मान ग्रहण करेंगी स्वर्गीय हवलदार विवेक सिंह तोमर की धर्मपत्नी श्रीमती रेखा। राइफलमैन आलोक राव, अठारह असम राइफल्स, मरणोपरांत। दस मई दो हज़ार तेईस राइफलमैन आलोक राव को लाइट मशीन गन बंकर में तैनात किया गया। तभी उन्होंने बारह आतंकवादियों को अपने बंकर के समीप आते देखा और उन्होंने अपने साथियों की मदद से आतंकवादियों को चेतावनी दी, परंतु आतंकवादियों ने उनके दल पर फायरिंग शुरू कर दी। इसी गोलाबारी के बीच उन्होंने सटीक जवाबी हमला कर तीन आतंकवादियों को घायल किया और अपने अदम्य साहस का परिचय देते हुए अपने साथियों की जान बचाई। दुर्भाग्य से इस गोलीबारी के बीच वे गंभीर रूप से घायल हुए और देश के लिए अपना सर्वस्व न्यौछावर कर गए। सम्मान ग्रहण करेंगी स्वर्गीय राइफलमैन आलोक राव की माताजी श्रीमती माया देवी एवं पिताजी श्री विजय कुमार।
Captain M V Pranjal, तिरसठवीं बटालियन दी राष्ट्र राइफल्स, मरणोपरांत। बाईस नवंबर सन दो हज़ार तेईस को राजौरी जिले के घने जंगल वाले क्षेत्र में आतंकवादियों की मौजूदगी की सूचना प्राप्त हुई। तभी कैप्टन एम वी प्रांजल को जंगल के निकट आबादी वाले क्षेत्र में निगरानी ऑपरेशन दल के नेतृत्व की जिम्मेदारी को सौंपा गया। जल्द ही उनका आतंकवादियों से सामना हुआ और उसी बीच आतंकवादियों ने उनके दल पर भारी गोलीबारी शुरू कर दी। स्थानीय निवासियों पर संकट को भांपते हुए उन्होंने बड़ी बहादुरी से अपनी सुरक्षा की परवाह न करते हुए नागरिकों को खतरे से बाहर निकाला और अपने साथियों की मदद से आतंकवादियों की गोलाबारी का अद्वितीय साहस से जवाब दिया। परंतु इसी बीच वे गंभीर रूप से घायल हो गए और अंततः वीर गति को प्राप्त हुए। सम्मान ग्रहण करेंगी स्वर्गीय कैप्टन एम वी प्रांजल की पत्नी श्रीमती अदिति जी मुदेबिहालकर एवं माताजी श्रीमती अनुराधा के आर।
शत्रु का मुकाबला करने के सिवाय असाधारण वीरता के लिए कीर्ति चक्र। मेजर दिग्विजय सिंह रावत, इक्कीसवीं battalion, the parachute regiment, special forces. आपने अपनी बटालियन के साथ मणिपुर में तैनाती के दौरान उच्च व्यावसायिकता का परिचय देते हुए एक सशक्त निगरानी ग्रिड स्थापित किया। छब्बीस मार्च दो हज़ार तेईस को आपको मणिपुर में आने वाले एक अति गणमान्य व्यक्ति को उपद्रवियों द्वारा निशाना बनाने के संभावित प्रयास की सूचना मिली। उत्कृष्ट रणनीतिक कुशलता से आपने उपद्रवियों को सफलतापूर्वक लक्षित क्षेत्र की ओर मोड़ते हुए भारी गोलीबारी के बीच एक उपद्रवी को मार गिराया एवं दूसरे को घायल कर दिया। इसी प्रकार अद्वितीय साहस एवं अनुकरणीय कर्तव्य निष्ठा का प्रदर्शन करते हुए एक अन्य अभियान अभियान में आपने तीन खतरनाक उपद्रवियों को आमने सामने की लड़ाई में परास्त करते हुए जिंदा पकड़ने में सफलता हासिल की। मेजर दिग्विजय सिंह रावत।
मेजर दीपेंद्र विक्रम बैसनेट, चौथी बटालियन the Sikh regiment. आपने पंद्रह जून दो हज़ार तेईस को केरन सेक्टर में नियंत्रण रेखा पर पांच आतंकियों द्वारा संदिग्ध घुसपैठ की सूचना के आधार पर तैनात एक एम्बुश दल का नेतृत्व किया। मध्य रात्रि के बाद एम्बुश में फंसे आतंकियों ने ग्रेनेड के साथ हमला करते हुए तीव्र गोलीबारी शुरू कर दी। अपने साथियों को प्राणघातक खतरे में देख आप निडरता से रेंगते हुए आगे बढ़े और एक आतंकी को अपने सटीक निशाने से एवं दूसरे को आमने सामने की लड़ाई में अपने चाकू से मौत के घाट उतार दिया। अद्भुत मानसिक संयम, विशिष्ट बहादुरी एवं रणकौशल का परिचय देते हुए आपने एक सफल अभियान को अंजाम दिया, जिसमें पांच सशस्त्र विदेशी आतंकियों को मार गिराया गया। मेजर दीपेंद्र विक्रम बैसनेट। हवलदार वर्तमान में नायब सूबेदार पवन कुमार यादव, इक्कीसवीं बटालियन the Mahar regiment. बाईस जून दो हज़ार तेईस कुपवाड़ा के घने जंगलों में कुछ आतंकवादियों की संदिग्ध घुसपैठ की सूचना के आधार पर एम्बुश का निर्णय लिया गया। हवलदार पवन कुमार एवं उनके साथियों ने अद्भुत संकल्प शक्ति के साथ नियंत्रण रेखा पर दुश्मन की चौकी के बेहद नजदीक निरंतर कड़ी निगरानी बनाए रखी। एम्बुश में फंसते ही आतंकियों द्वारा की जा रही भीषण गोलीबारी के बीच घने जंगल एवं माइनफील्ड के क्षेत्र में अपने प्राणों की परवाह न करते हुए आप रेंगते हुए आगे बढ़े। अदम्य साहस एवं युद्ध कौशल का परिचय देते हुए आपने एक आतंकी को अपने सटीक निशाने से एवं दूसरे भागते हुए आतंकी को गुत्थम गुत्था की लड़ाई में मार गिराया। हवलदार वर्तमान में नायब सूबेदार पवन कुमार यादव। शत्रु का मुकाबला करने के सिवाय शौर्यपूर्ण कार्यों के लिए शौर्य चक्र। कांस्टेबल गामित मुकेश कुमार, इकसठवीं बटालियन केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल।
उन्नीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस श्रीनगर में चलाए गए एक आतंक विरोधी तलाशी अभियान में भाग लेते समय आप ज्यों ही अपने साथी के साथ लक्षित मकान में घुसे, वहां छिपे कट्टर आतंकवादी ने ग्रेनेड फेंकते हुए अंधाधुंध गोलियां बरसानी शुरू कर दी। उत्कृष्ट रणनीतिक सूझबूझ, अदम्य साहस, अनुकरणीय दृढ़ संकल्प का परिचय देते हुए आपने अपने साथी को इस प्राणघातक हमले से बचाया एवं भागते हुए कट्टर आतंकी को बेहद नजदीक से मार गिराया, जिसके पास हथियार एवं गोला बारूद बरामद किया गया। कांस्टेबल गामित मुकेश कुमार। उप निरीक्षक अमित रैना, जम्मू एवं कश्मीर पुलिस। तीन जनवरी दो हज़ार बाईस को श्रीनगर के शहरी इलाकों में कुछ सशस्त्र आतंकियों के मौजूद होने की सूचना के आधार पर सशस्त्र बलों द्वारा एक संयुक्त अभियान चलाया गया। अपने साथियों के साथ मिलकर आपने आतंकियों के भागने के सभी संभावित रास्तों को बंद करते हुए आम नागरिकों को सुरक्षित स्थान पर पहुंचाया। आप ज्यों ही लक्षित मकान की ओर बढ़े, वहां छिपे आतंकियों ने ग्रेनेड से हमला करते हुए आप पर भीषण गोलीबारी शुरू कर दी। अपनी जान की परवाह किए बिना आप आतंकी की ओर बढ़े और आमने सामने की गोलीबारी में एक कट्टर आतंकी को बेहद नजदीक से मार गिराया। उत्कृष्ट नेतृत्व क्षमता, असाधारण वीरता का प्रदर्शन करते हुए आपने एक अभियान को सफलतापूर्वक अंजाम तक पहुंचाया। उपनिरीक्षक अमित रैना।
उप निरीक्षक फरोज अहमद डार, जम्मू एवं कश्मीर पुलिस। तीन जनवरी दो हज़ार बाईस को उप निरीक्षक फरोज अहमद डार को दोपहर दो बजे विश्वसनीय सूत्रों से श्रीनगर में एक दुर्दांत आतंकवादी की उपस्थिति के बारे में सूचना मिली, जो कई नागरिकों तथा पुलिस कर्मियों की हत्या के लिए जिम्मेदार था। सूचना के आधार पर आपने अपनी टीम के साथ इलाके का घेराव किया। नागरिकों और पर्यटकों की सुरक्षा का ध्यान रखते हुए उप निरीक्षक फरोज अहमद डार ने कठिन परिस्थितियों में आतंकवादी को चिन्हित किया।
खतरा भांपते ही आतंकवादी ने गोलीबारी शुरू कर दी। आम नागरिकों और पर्यटकों की सुरक्षा का ध्यान रखकर उप निरीक्षक फरोज अहमद डार ने अपनी जान की परवाह न करते हुए भारी गोलीबारी के बीच आमने सामने की मुठभेड़ में एक दुर्दांत आतंकवादी को मार गिराया। विपरीत परिस्थितियों में ऐसी अतुलनीय वीरता, विवेक एवं शौर्य के प्रदर्शन के लिए उप निरीक्षक फरोज अहमद डार को शौर्य चक्र से सम्मानित किया जाता है। उप निरीक्षक फरोज अहमद डार। सहायक commandant Vibhor Kumar Singh, दो सौ पाँच commando battalion for resolute action, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल। पच्चीस फरवरी दो हज़ार बाईस को सहायक कमांडेंट विभोर कुमार सिंह औरंगाबाद के नक्सलवाद ग्रस्त इलाके में एक search and destroy operation team का नेतृत्व कर रहे थे। घने जंगल में पेड़ों और चट्टानों की सुरक्षित आड़ में छुपे नक्सलवादियों ने सर्च टीम पर भारी गोलीबारी शुरू कर दी। इस दौरान सहायक कमांडेंट विभोर कुमार सिंह का बायां पैर एक I E D विस्फोट से क्षतिग्रस्त होकर कट गया। असीम पीड़ा को अपनी सहनशीलता, संकल्प और इच्छा शक्ति से पराजित करते हुए सहायक कमांडेंट विभोर कुमार सिंह ने कवरिंग फायर के साथ मोर्चा संभाला। कटे हुए पैर के साथ भी अपने दल का नेतृत्व कर आप उन्हें आगे बढ़ने के लिए प्रोत्साहित करते रहे और कवरिंग फायर देकर ऑपरेशन को सफल बनाया। ऐसे अनुकरणीय साहस, सैन्य नेतृत्व एवं वीर्यान्वित युद्ध कौशल को परिभाषित करने के लिए सहायक कमांडेंट विभोर कुमार सिंह को शौर्य चक्र से सम्मानित किया जाता है। सहायक कमांडेंट विभोर कुमार सिंह। कांस्टेबल वरुण सिंह, जम्मू एवं कश्मीर पुलिस।
बारह जून दो हज़ार बाईस को कांस्टेबल वरुण सिंह श्रीनगर में कुछ अज्ञात आतंकवादियों द्वारा अवैध हथियार और गोला बारूद छिपाए जाने की खबर पर आतंकवादियों के खिलाफ गठित किए गए एक तलाशी अभियान का हिस्सा थे। संभावित इलाके की घेराबंदी कर तलाशी अभियान शुरू किया गया। इस दौरान आतंकवादियों ने टीम पर अंधाधुंध फायरिंग के साथ ग्रेनेड से हमला शुरू कर दिया। कांस्टेबल वरुण सिंह अपनी टीम के साथ आतंकवादियों की तरफ बढ़े। आतंकवादियों ने पुलिस टीम को अपनी तरफ बढ़ता देख गोलियां चलाईं। अपने साथी को खतरे में देख कांस्टेबल वरुण सिंह ने उन्हें तेजी से जमीन की ओर खींचा और अपने साथी की जान बचाई। अपने प्राणों के संकट को उपेक्षित करते हुए निस्वार्थ भाव से कांस्टेबल वरुण सिंह ने अपनी सैन्य निपुणता से भीषण मुठभेड़ में एक दुर्दांत आतंकवादी को मार गिराया, जिसके कब्जे से भारी मात्रा में युद्ध सामग्री बरामद की गई। विपरीत परिस्थितियों में कटिबद्धता, पराक्रम एवं उच्च कोटि के रण कौशल का प्रदर्शन करने के लिए कांस्टेबल वरुण सिंह को शौर्य चक्र से सम्मानित किया जाता है। कांस्टेबल वरुण सिंह।
पुलिस अधीक्षक मोहनलाल, जम्मू कश्मीर पुलिस। चौदह जून दो हज़ार बाईस को जिला श्रीनगर के बेमिना क्षेत्र में अवैध हथियार ले जाने वाले आतंकवादियों की गतिविधि के बारे में सूचना प्राप्त हुई। तत्काल पुलिस अधीक्षक मोहनलाल के नेतृत्व में एक विशेष नाका स्थापित किया गया। जैसे ही आतंकी इस नाके के समीप पहुंचे तो उन्होंने नाका दल पर अंधाधुंध गोलीबारी एवं ग्रेनेड फेंकने शुरू किए, जिससे अधिकारी को गंभीर चोट आई। परंतु फिर भी बहादुर अधिकारी ने अत्यधिक चुनौतीपूर्ण क्षेत्र में अपनी व्यक्तिगत सुरक्षा की परवाह न करते हुए अपनी सामरिक युद्ध कौशलता का उच्च उदाहरण पेश किया और दो आतंकवादियों को मार गिराया। पुलिस अधीक्षक मोहनलाल। मेजर राजेंद्र प्रसाद जाट, बासठवीं बटालियन दी राष्ट्रीय राइफल्स।
Major Rajendra Prasad Jat को ऑपरेशन वाटर हॉल के नेतृत्व की जिम्मेदारी को सौंपा गया। तभी शूरवीर अधिकारी ने एक सटीक योजना बनाई और खराब मौसम के बावजूद सैनिकों का नेतृत्व किया और आतंकवादियों को एक घर के अंदर घेर लिया। अपनी सामरिक युद्ध कौशलता का प्रदर्शन करते हुए उन्होंने आतंकवादियों पर प्रभावी ढंग से आक्रमण किया, परंतु जवाबी कार्रवाई में उनके एक साथी पर घातक खतरे को भांपते हुए अपनी व्यक्तिगत सुरक्षा की परवाह न करते हुए वे आगे बढ़े और एक कट्टर आतंकवादी को मार गिराया एवं दूसरे को घायल किया। मेजर राजेंद्र प्रसाद जाट। मेजर रविंद्र सिंह रावत, चवालीसवीं बटालियन दी राष्ट्र राइफल्स। तीस अगस्त दो हज़ार बाईस को शोपियां जिले के एक गांव में तीन आतंकवादियों की मौजूदगी की सूचना प्राप्त हुई। प्रारंभिक घेराबंदी करते समय अधिकारी ने तीन आतंकवादियों को घने जंगल की ओर भागते देखा। उसी बीच आतंकियों ने घेरा तोड़ने की कोशिश की और अधिकारी की ओर अंधाधुंध गोलीबारी की। तभी त्वरित कार्रवाई करते हुए उन्होंने प्रभावी ढंग से आतंकवादियों को मुंह तोड़ जवाब दिया एवं दो आतंकवादियों को मार गिराया। मेजर रविंद्र सिंह रावत। नायक भीम सिंह, नौवीं बटालियन दी राष्ट्र राइफल्स। छब्बीस सितंबर दो हज़ार बाईस को दक्षिण कश्मीर के एक गांव में आतंकवादी समूह की मौजूदगी के बारे में सूचना प्राप्त हुई। तभी नायक भीम सिंह ने घेराबंदी एवं तलाशी अभियान का नेतृत्व संभालने की जिम्मेदारी सौंपी गई। जब वह नागरिकों को ऑपरेशन क्षेत्र से बाहर निकाल रहे थे, तभी आतंकियों ने उनकी टीम पर अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी और ग्रेनेड से हमला कर एक अधिकारी को घायल कर दिया। तभी उन्होंने जवाबी कार्रवाई में सटीक गोलीबारी से आतंकवादी को मार गिराया और घायल अधिकारी को सुरक्षित बाहर निकाला। आपके अदम्य साहस, अद्वितीय नेतृत्व एवं अतुलनीय शौर्य के प्रदर्शन हेतु आपको शौर्य चक्र से सम्मानित किया जाता है। नायक भीम सिंह।
Major Sachin Negi, the Grenadiers पचपनवीं battalion, the Rashtriya Rifles. Major Sachin Negi ने नवंबर दो हज़ार बीस से राष्ट्रीय राइफल्स के कार्यकाल के दौरान कई सफल अभियानों में भाग लिया, जिसमें उनकी बटालियन द्वारा चौदह आतंकियों का खात्मा किया गया। एक नवंबर दो हज़ार बाईस को आपने पुलवामा जिले में एक वाहन चेक पोस्ट स्थापित किया। चुनौती दिए जाने पर एक वाहन में सवार आतंकियों ने गोलीबारी करते हुए आप पर ग्रेनेड से हमला कर दिया। अद्भुत संयम एवं सामरिक कौशल के साथ आपने भागने के रास्तों को बंद करते हुए अपने दल को सुनियोजित सुनियोजित किया और रेंगते हुए आतंकवादियों की ओर बढ़े। अपने प्राणों की चिंता किए बिना आपने एक आतंकी को बेहद नजदीक से मार गिराया एवं एक अन्य को घायल करते हुए अदम्य साहस एवं अनुकरणीय नेतृत्व का परिचय दिया। Major Sachin Negi. Major Maneo Francis P F, इक्कीसवीं battalion, the parachute regiment, special forces. आपने मणिपुर में अपनी बटालियन के लिए एक सक्षम निगरानी तंत्र स्थापित करते हुए आतंकवादी गतिविधियों की सटीक जानकारी प्राप्त की। चार जनवरी दो हज़ार तेईस एक गणमान्य व्यक्ति पर आतंकियों द्वारा किए जाने वाले संभावित हमले की सूचना मिलते ही आपने उनके गुजरने के रास्तों को चिन्हित किया और घात लगाकर उनके प्रयासों को विफल करने की योजना बनाई। चुनौती दिए जाने पर आतंकियों ने स्वचालित हथियारों से गोलियां बरसाते हुए भागने का प्रयास किया। उच्च युद्ध कौशल एवं अनुकरणीय नेतृत्व क्षमता का परिचय देते हुए आप आतंकवादियों पर टूट पड़े और उनके कमांडर को मौत के घाट उतार दिया तथा अन्य उग्रवादी को घायल कर दिया। Major Maneo Francis P F. Wing commander Shailesh Singh, उड़ान पायलट।
Wing commander Shailesh Singh को एक बेहद साहसिक हेलीबॉर्न ऑपरेशन के उड़ान पायलट की जिम्मेदारी सौंपी गई। एक ऐसा अभियान जिसमें घने जंगलों में कम ऊंचाई पर दुश्मन की संभावित गोलीबारी के बीच उड़ान भरते हुए अपने दल को एक छोटी सी खाली जगह पर उतारने की चुनौती थी। आपका हेलीकॉप्टर ज्यों ही लैंडिंग क्षेत्र के पास उतरने के करीब था, चारों ओर से स्वचालित हथियारों द्वारा भयंकर गोलीबारी शुरू हो गई। अद्वितीय सामरिक सूझबूझ के साथ आपने जवाबी फायरिंग का आदेश दिया। गोलियां लगने से हेलीकॉप्टर क्षतिग्रस्त होने के अलावा आपके कुछ साथी भी जख्मी हो चुके थे। ईंधन के लगातार हो रहे रिसाव के कारण आग लगने एवं विस्फोट का खतरा निरंतर बढ़ रहा था। ऐसी प्राणघातक परिस्थितियों से जूझते हुए इस शूरवीर वायु योद्धा ने बाईस किलोमीटर दूर निकटतम हेलीपैड पर अपने साथियों को सुरक्षित पहुंचाया। इस प्रकार भारतीय वायुसेना की उच्चतम परंपराओं के अनुरूप अनुकरणीय कर्तव्य परायणता एवं उच्च उड़ान कौशल की मिसाल कायम की। Wing commander Shailesh Singh. Lieutenant Vimal Ranjan Behera, command clearance diving team, Eastern Naval Command. छह मार्च दो हज़ार तेईस ओ एन जी सी द्वारा बंगाल की खाड़ी में उनके जलयान के इंजन एवं टरेट में मछली पकड़ने के जाल उलझने से आई खराबी की आपातकालीन परिस्थितियों में भारतीय नौसेना के गोताखोरों की सहायता मांगी गई। लेफ्टिनेंट बिमल प्रमुख गोताखोर के रूप में निडरता से आगे बढ़े। मुश्किल हालात में पानी की भारी उथल पुथल ने आपको तीव्र गति से धकेला, जिससे आप एक भारी जंजीर में जा फंसे। पानी के प्रबल प्रवाह में कुछ इंच आगे बढ़ना भी बेहद चुनौतीपूर्ण था। इसके बावजूद आप लगभग सौ फीट की दूरी तैरकर टरेट तक पहुंच गए। अपने साथियों की जान जोखिम में न डालते हुए इस जांबाज गोताखोर ने खुद ही अधिकांश प्रयासों को अंजाम दिया। जटिल उपकरणों से लगे तीखे घावों के बावजूद आपने दो चरणों में पांच सौ बावन मिनट तक सोलह बार गोता लगाते हुए इस चुनौतीपूर्ण अभियान को अंजाम दिया। लेफ्टिनेंट बिमल रंजन बेहेरा। हवलदार संजय कुमार, नौवीं बटालियन, the Assam rifles.
तेरह मई दो हज़ार तेईस हवलदार संजय कुमार मणिपुर में तैनात थे। उनके दल को चार उग्रवादियों की मौजूदगी की सूचना मिलते ही वो तुरंत उस क्षेत्र में पहुंचे। आपने कुछ दूरी पर दो सशस्त्र उग्रवादियों को आते देखा। आपके चुनौती देने पर सशस्त्र आतंकियों ने स्वचालित हथियारों से गोलीबारी शुरू कर दी। दाईं टांग पर गोली लगने के बावजूद आपने अदम्य साहस एवं अनुकरणीय सूझबूझ का परिचय देते हुए अपने दल को सुव्यवस्थित किया एवं हल्की मशीन गन को ऊंचाई पर तैनात किया। आपके प्रेरणादायक नेतृत्व एवं सामरिक सूझबूझ के कारण सशस्त्र उग्रवादियों पर काबू पाया गया। आपने इस साहसिक अभियान में अद्भुत शौर्य एवं कर्तव्य परायणता का परिचय दिया। हवलदार संजय कुमार।
Flight lieutenant Rishikesh Jayan Karuthedath. चौबीस मई दो हज़ार तेईस को फ्लाइट लेफ्टिनेंट ऋषिकेश पठानकोट से दिल्ली तक एक ट्रांसपोर्ट विमान का संचालन कर रहे थे। तभी किसी तकनीकी रुकावट की वजह से उन्हें गंभीर खतरे का आभास हुआ और दिल्ली अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर सघन एयर ट्रैफिक को देखते हुए उन्होंने वायुयान को हिंडन एयरपोर्ट की तरफ ले जाकर अतिरिक्त इंजन का प्रयोग कर बेली लैंडिंग करने का फैसला किया और अपनी स्थिति जन्य सूझबूझ का परिचय देते हुए विपरीत परिस्थितियों में भी शौर्य और दक्षता को परिभाषित किया एवं अनुकरणीय पराक्रम का प्रदर्शन कर विमान में सवार यात्रियों की जान बचाई। Flight lieutenant Rishikesh Jayan Karuthedath. Captain Akshat Upadhyay, बीसवीं बटालियन, दी जाट रेजिमेंट। सत्ताईस अट्ठाईस मई दो हज़ार तेईस को मध्य रात्रि को कैप्टन अक्षत उपाध्याय और उनके दल ने एक अस्थायी ऑपरेटिंग बेस स्थापित किया। सुबह के लगभग तीन बजे उन्होंने थोड़ी दूरी पर गांव के एक घर में आग लगते हुए देखा और एक बड़ी भीड़ को गांव की तरफ आगे बढ़ते हुए देखा। तभी अधिकारी ने कुशलता से अपने दल को तैनात किया और एलिमिनेशन राउंड फायर किया। जैसे ही फायर किया गया, जलते हुए घर की दिशा से भारी ऑटोमेटिक गोलीबारी होने लगी।
इसी बीच वे तुरंत कुशलतापूर्वक आगे बढ़े और आतंकियों की गोलाबारी का सटीक जवाब दिया, जिसके फलस्वरूप चार आतंकवादी मारे गए और लगभग दो सौ ग्रामीणों को सुरक्षित किया गया। अत्यंत वीरता, अद्वितीय साहस एवं सामरिक कौशलता का उच्चतम उदाहरण प्रस्तुत किया। कैप्टन अक्षत उपाध्याय। नायब सूबेदार बारिया संजय कुमार भमर सिंह, इक्कीसवीं बटालियन, दी महार रेजिमेंट। बारह जून दो हज़ार तेईस को चार से पांच आतंकियों के घुसपैठ की सूचना प्राप्त हुई। तभी नायब सूबेदार बारिया संजय को एक घात टुकड़ी का हिस्सा बनाया गया। उन्होंने घने जंगल में अपनी सूझबूझ का उत्कृष्ट प्रदर्शन दिया और आतंकवादियों के निकट पहुंचे। अपनी जान की परवाह न करते हुए तुरंत परिस्थिति को अपने नियंत्रण में लिया और प्रभावी रूप से आतंकवादियों का सामना कर एक कट्टर आतंकवादी को मार गिराया। आपने असाधारण वीरता, अदम्य साहस और देश सेवा के प्रति अत्यधिक समर्पण का परिचय दिया। नायब सूबेदार बारिया संजय कुमार भमर सिंह। मेजर अमनदीप जाखड़, चौथी battalion, the Sikh regiment. Major Amandeep Jakhar दिनांक पंद्रह जून दो हज़ार तेईस को नियंत्रण रेखा के निकट कुपवाड़ा जिले के केरन सेक्टर में तैनात एक घात टुकड़ी का हिस्सा थे। सोलह जून दो हज़ार तेईस को जैसे ही ये घात टुकड़ी ऑपरेशन के लिए रवाना हुई, तभी दो आतंकवादियों ने उनकी टीम पर अंधाधुंध फायरिंग करते हुए भागने का प्रयास किया। बहादुर अधिकारी ने भारी गोलाबारी में भी कुशलता से आतंकवादियों का पीछा किया और दोनों आतंकवादियों को मार गिराया। मेजर अमनदीप ने अपनी सैन्य टुकड़ियों को बचाने के लिए अपनी जान जोखिम में डाली और ऑपरेशन को सफल किया। मेजर अमनदीप जाखड़। श्री परशोत्तम कुमार।
आप जिला रजौरी में खेतीबाड़ी संभालते हैं एवं ग्राम रक्षा समिति के सदस्य हैं। पांच अगस्त दो हज़ार तेईस को वे अपने परिवार के साथ जंगल में लकड़ी चुन रहे थे, तभी उन्होंने पीठ पर शस्त्रों से लैस दो संदिग्ध व्यक्तियों को देखा। तुरंत उन्हें गांव पर आसन्न खतरे का आभास हुआ और उन्होंने चुपचाप अपने परिवार को सदस्य को सुरक्षित घर छोड़ा एवं ग्राम रक्षा समिति, पुलिस और सेना को सचेत करते हुए अपना व्यक्तिगत हथियार लिया। जब सुरक्षा बल घेराबंदी कर रहे थे, उस दौरान आपने अपनी व्यक्तिगत सुरक्षा की किंचित भी परवाह न करते हुए अदम्य साहस और उत्कृष्ट रण कौशलता से दोनों आतंकियों का पीछा किया और बहुत कम दूरी से उन्हें ललकारा और सुरक्षा बलों के पहुंचने तक दोनों आतंकियों से संपर्क बनाए रखा। उनकी इस बहादुरी से एक आतंकवादी मारा गया। अतः अद्वितीय सूझबूझ एवं प्रेरक बहादुरी पूर्ण कार्य के लिए उन्हें शौर्य चक्र से सम्मानित किया जाता है। श्री परसोत्तम कुमार।
राष्ट्रपति महोदय, आपकी आज्ञा है तो रक्षा अलंकरण समारोह समाप्त किया जाए।
राष्ट्रपति भवन के दरबार हॉल में आयोजित रक्षा अलंकरण समारोह का पहला चरण अब संपन्न हो रहा है। देश की राष्ट्रपति माननीय श्रीमती द्रौपदी मुर्मू अन्य विशिष्ट अतिथिगणों के साथ दरबार हॉल से प्रस्थान कर रही हैं।